दोस्तों, इलक्ट्रोन की खोच करने वाले वैग्जानिक सर्जेज थॉम्सन को कोई नहीं जानता। इन्होंने अपने एक्स्पेरिमेंट से दुनिया को दिखाया कि इलक्ट्रोन एक पार्टिकल है, जिसके लिए इनको 1906 में नोबेल पुरसकार मिला। लेकिन आगे चलकर इनके बेटे सर्जोर्ज थॉम्सन ने या सिद्ध किया कि इलक्ट्रोन एक वेव है, जिसके लिए उनको 1937 में नोबेल पुरसकार मिला। हाना कि दोस्तों, इलक्ट्रोन वेव और पार्टिकल दोनों नेचर भीएप करता है।